मित्रों नवरात्री के दौरान क्यों होती है स्री राम की पूजा नवरात्री के दौरान अक्षर लोग स्री राम चरित मानस का पाठ करते हैं तो आई ये हम बताते हैं कि नवरात्री और भगवान राम का क्या शंबंद है मा के नवरात्री में नव अलग अलग रूपों की पूजा होती है नवरात्री में पहले दिन शैल पुत्री का पूजन होता है इसके बाद गमचारनी, चंद्रगंटा, कुश्मांडा, अश्कंदमाता, कात्याईनी, कालरात्री, महागौरी और सिध्धी दात्री को पूजा जाता है इसी के साथ नवरात्री में भगवान राम की भी पूजा की जाती है और इसे फलदाई माना जाता है ऐसे शालवर में पांच नवरात्र आती है, जिसमें से दो मुख्य होता है एक चैत शार्दिये नवरात्र, एक चैत में होता है, एक और सार्दिये नवरात्र जो अभी शुरू हो रहा है इसमें स्री राम का एस्मरन किया जाता है ऐसे माता के शाथ स्री राम का पूजन कैसे जुरा हुआ है यह तो अपनी आप में दिल्चस्प है कि राम ने भी और माता ने भी दोनों ने अशुरों का बिनास किया था तो आईए इस गहन रहस्य को बताते हैं कि मादुर्गा ने चंड मुंड सुम्भ निशुम्भ चिक्छुपर महिशासुर जैसे दानवों का बद किया था वही दूसरी और भगवान राम ने रावन का बद किया था भगवान राम ने भी मादुर्गा की उपासना की थी वही स्री राम और मादुर्गा दोनों ने अन्या के खिलाप आवाज उठाई थी पुरानों के मुताबिक भगवान राम ने भी मा दुर्गा की उपासना करके सक्ति प्राप्त की थी राम का अर्थ राम होता है रमन्ती योगी ने यसमीन शोराम अर्थात योगी गन अपने ध्यान में जिन्हें देखते हैं वे है राम राम का तंत्र में अर्थ है कल्यानकारी अगनी और आकास इसलिए नवरात्रों में रामचरितमानस का विधान है और जातक दुर्गापुजा के साथ साथ रामकथा का भी पाठ करते हैं योग और भोग दोनों फलों को देने वाला ग्रंथ दुर्गाशप्त सती संपुर्ण रूप से तंत्र ग्रंथ है रामकथा मुक्ष या योग या कैवल की और ले जाने बाली बिद्ध्या है राम रिशी संस्कृति के प्रतीक पूरुशें भारतिये संस्कृति रिशी संस्कृति तथा क्रिशी संस्कृति का समलित शुरूप है राम और नवरात्र दोनों ही नवरात्रों में भगवान राम की भी पूजा की जाती है चैत नवरात में जहांपर प्रभुषी राम का जन्दिवस मनाते हैं और ओही शार्दी ये नवरात्री में दसरा मनाने का प्रापदान है रावन पर विजय के कारणी से विजया दसमी भी कहते हैं ऐसे नवरात्री में हमें अखंड जोती जरूर जलाना चाहिए नवरात्री में नौ दिनों तक देवी माता का विशेश सिंगार करना चाहिए चोला फूलों की माला हार और नए कपरो से माता जी का सिंगार किया जाता है वही नवरात्र में देशी गाय के घी से अखंड जोती जलाना माभगवती को बहुत प्रसंद करने वाला कार्ज होता है लेकिन अगर गाय का घी नहीं है तो अन घी से माता की अखंड जोती पुजा स्थान पर जरूर जलाना चाहिए तो बोलिए जैसी आराम